Hello friends, welcome to education stage. Friends, आज की इस वीडियो में हम तीन अंकों का गुणा करना सीखेंगे। देखिए, तीन अंकों का गुणा उसी तरह किया जाता है, सरल रहता है, लेकिन आप लोगों को थोड़ा सा कठिनाई जाती है। तो चलिए आज हम सिखाते हैं। सबसे पहले हम क्या करते हैं, दाहिने हाथ की तरफ से हम पहले वाली संख्या को सिलेक्ट करते हैं, इसका गुणा इनके साथ क्रमशः तीन चार दो इसके साथ करते हैं। फिर इसके बाद आगे का हम प्रोसेस बताते हैं। पहले हम गुणा करके आपको दिखा देते हैं। तो सात का गुणा तीन से करेंगे, सात त्रिक इक्कीस, इक्कीस की एक और हासिल लगे दो। इसको आपको रफ में लिखते जाना है, जो हासिल लगते हैं इनको आपको याद करते करके रखना है। तो हासिल लगे दो, ठीक। अब सात का गुणा आप चार से करेंगे, सातों को अट्ठाईस, अट्ठाईस में दो और जोड़ेंगे तो तीस हो जाएगा, तीस की जीरो और हासिल लगे तीन, इस बार हासिल लगे तीन आ गए। और सात का पहाड़ा दो में पढ़ेंगे, सात दूनी चौदह और चौदह में तीन जोड़ेंगे सत्रह, ठीक। इस प्रकार ये एक एक हो गया, सात का हो गया। अब क्या करेंगे, एक के नीचे गुणा का चिन्ह लगा देंगे। अब दो का गुणा करेंगे इन तीनों के साथ, तो दो तनिया छः, दो चार को आठ, दो दूने चार, ठीक, ये हो गया। अब हम फिर से इसके नीचे वाले संख्या में गुणा कर देंगे, मतलब एक एक्स्ट्रा संख्या इधर बाएं साइड की तरफ बढ़ाते चलना है, गुणा का चिन्ह यहाँ लगाते चलना है, ठीक। अब चार का गुणा करेंगे इनके तीनों के साथ, तो चार का गुणा तीन से करेंगे, चार हैं बारह, बारह की दो और हासिल लगे एक, ठीक। अब चार का गुणा चार से करेंगे, चार चौको सोलह और सोलह में एक और जोड़ देंगे सत्रह, सत्रह की सात हासिल लगे एक। अब चार का गुणा दो से करेंगे, चार दूनी आठ, आठ एक नौ, तो यहाँ रख देना है जहाँ संख्या नहीं है, इसके नीचे कोई संख्या नहीं है ना, तो इधर बढ़ाते हुए चलते रहना है। इसी को हम कई संख्याओं का गुणा कह, कहते हैं, ठीक। अब हम क्या करते हैं, इनको आपस में जोड़ लेते हैं। देखिए इस इसका मतलब होता है जीरो, ठीक। तो एक के नीचे जीरो जुड़ा फिर जीरो जुड़ा तो एक ही बनेगा। अब जीरो छः जीरो, तो जीरो छः जीरो जुड़ के कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा। अब ये जोड़ रहे हैं हम, ठीक, गुणा नहीं कर रहे हैं, इनको संख्याओं को जोड़ रहे हैं। आठ सात पंद्रह, पंद्रह दो सत्रह की सात, और यहाँ हो जाएगा एक और एक हासिल था दो, दो चार छः, छः सात तेरह की तीन, और यहाँ नौ है, एक हासिल मिला था तो नौ एक दस। अब आगे कोई संख्या नहीं है तो हम पूरा दस लिख देंगे यहाँ पर। इस प्रकार ये संख्या का गुणा हो गया, ठीक। ये तीन अंकों का संख्याओं का गुणा होता है, इस प्रकार ये संख्याओं का गुणा साल हो गया। अब दूसरा सवाल दिया गया है, इसको भी ढंग ढंग से समझिए। पहले हम दो का गुणा करेंगे क्रमशः दो सात पाँच के साथ, और फिर उसके नीचे इसी प्रकार प्रक्रिया करेंगे, ठीक। तो दो का गुणा करेंगे, दो दूने चार, फिर दो का गुणा सात से दो सत्ते चौदह और हासिल लगे एक, इसको रफ में लिख लिया जाता है। दो पंचे दस, दस एक ग्यारह, अब ग्यारह पूरा क्यों लिख दिया, क्योंकि आगे कोई संख्या नहीं है तो पूरा पूरा ग्यारह। अब क्या करना है, अब दूसरी संख्या का गुणा करने से पहले इसके नीचे क्रॉस लगा देना है। क्रॉस का मतलब जीरो है एक प्रकार से। तीन का गुणा करेंगे दो के साथ तीन दूनी छः, तीन का गुणा सात से तीन सात इक्कीस, इक्कीस की एक और हासिल लगे दो, और तीन का गुणा पाँच से तीन पाँच पंद्रह, अब पंद्रह सोलह सत्रह, तो सत्रह की पूरा सत्रह। आपको ये जो अंकों के सामने रखने वाला ये प्रोसेस होता है इसको बहुत ज़्यादा फॉलो करना है, ठीक। जैसे यहाँ पर हमने कहा सत्रह की सत्रह, तो एक के नीचे तो सात आ गया, लेकिन एक जो बढ़ रहा है इसको बाएं साइड बढ़ा दीजिए, ठीक, इस इधर। अब आगे क्या करेंगे, चार का गुणा करने से पहले इसके नीचे क्रॉस लगा देंगे। अब जो गुणा करेंगे इसके नीचे से करेंगे, ठीक। तो चार का गुणा करेंगे दो से चार दूनी आठ, इसके सामने रखना है। ये सामने रखने वाला प्रोसेस आपको हमेशा याद रखना है, नहीं तो आप सवाल गलत कर देंगे जोड़ने में। चार का गुणा सात से सच्चों को अट्ठाईस, अट्ठाईस की आठ और हासिल लगे दो, हासिल लगे दो। अब चार का गुणा पाँच से करेंगे, चार पंच बीस, अब बीस दो बाईस, तो एक दो तो यहाँ आ गया और एक दो बढ़ रहा है तो इसको यहाँ ला, ले, ले आएंगे, ठीक। अब क्या करते हैं, जोड़ लेते हैं, चार छः और चार जुड़ गए दस हो गए, दस की जीरो, आठ एक नौ एक दस और एक हासिल था ग्यारह, ग्यारह की एक हासिल लगे एक, आठ सात पंद्रह एक सोलह, सोलह एक सत्रह, सत्रह की सात, दो एक तीन एक चार और यहाँ आ जाएगा दो। तो ये सवाल जो है ये भी साल हो चुका है। आपको अगर जोड़ने में प्रॉब्लम हो रही हो तो मैंने बताया कि सामने सामने आपको रखना है और इनका क्रॉस का मतलब होता है उसके नीचे कुछ नहीं है, जीरो है, ठीक। तो ये दर्शाया नहीं जाता जीरो लिख के, आपको समझ लेना है। चार में जीरो जुड़ेगा तो चार, छः चार दस, दस की जीरो और आठ एक नौ एक दस, एक इधर हासिल जो मिला था तो ग्यारह, ग्यारह के लिए एक। अब फिर आगे वाली संख्या में उसको जोड़ेंगे। इसी प्रकार ये जोड़ कर देते हैं, जब पूरा जोड़ के लिख देते हैं तो ये गुणा हो जाता है। I hope ये गुणा का सवाल आप लोगों को समझ में आ गया होगा। दोस्तों आपको एक सवाल दिया जाता है, इसका उत्तर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। दो तीन दो तीन गुणे चार दो एक, इसका गुणा आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि इसका आंसर कितना आता है।